हाँ तो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं mission 2 wale sir आप सभी का स्वागत करते हैं इस यूट्यूब चैनल Mission 2 पर। तो आज हम कक्षा नाइन्थ का, क्लास नाइन्थ का विज्ञान का model paper, weekly test model paper set one को करने जा रहे हैं। और ये जो मॉडल पेपर है आपके Weekly Test के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और अपने सभी साथियों को इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना। जो भी आपके क्लास के मित्र होंगे, सहपाठी होंगे, सभी को इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें सभी महत्वपूर्ण सवालों को लिए गए हैं। चलिए देखिए, सबसे पहला जो महत्वपूर्ण सवाल दिए गया है, सबसे जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, कई बार आपके Weekly Test में भी पूछा गया सवाल है। देखिए, जीवन की मौलिक इकाई क्या है? ऑप्शन है कोशिका, ऊतक, न्यूरॉन, इनमें से कोई नहीं। तो जीवन की मौलिक इकाई, सबसे छोटी इकाई जो है ये क्या है? कोशिका है। क्या है? कोशिका को। तो जीवन की मौलिक इकाई क्या है? कोशिका। अच्छा, कोशिका का खोज किसने किया था? तो रॉबर्ट हुक किया था। कौन किया था डियर? तो याद रखिएगा रॉबर्ट हुक, है ना, रॉबर्ट हुक, है ना। और कब किया था डियर, ये आप मुझको कमेंट करके बताओ, जल्दी से बताओ कि रॉबर्ट हुक कोशिका का खोज कब कब किया था, ठीक है। जीवन की मौलिक इकाई कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक किया था और कब किया था। नेक्स्ट सवाल देखते हैं हम लोग, सर्वप्रथम कोशिका की खोज किसने की? तो अभी हमने जस्ट बताया आप लोग को Robert Hooke, option number A इसका राइट हो जाएगा। रॉबर्ट हुक सबसे पहले कोशिका की खोज किया था, ठीक है। और उम्मीद करते हैं सभी आप लोगों ने कमेंट भी कर दिया होगा। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, जी हाँ डियर, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक ने किए थे। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, कोशिका का खोज किसने किया? तो ये तो आंख बंद करके आप बोल सकते हो सोलह सौ पैंसठ। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सेल शब्द की उत्पत्ति से संबंधित वैज्ञानिक का नाम लिखे, ठीक है। तो कोशिका को इंग्लिश में हम लोग सेल कहते हैं और इस शब्द का उत्पत्ति हुआ था, तो इससे संबंधित कौन सा वैज्ञानिक था? तो इससे संबंधित जो वैज्ञानिक था डियर, ये रॉबर्ट हुक था, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग, कोशिका का सिद्धांत प्रतिपादन किसने किया? तो कोशिका का सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया था ये स्लाइडेन एवं स्वान किया था, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखेंगे, जीव द्रव की सर्वप्रथम खोज किसने की? तो जीव द्रव की सर्वप्रथम जो खोज की थी ये प्रुंकज किया था। कौन किया था? प्रुंकोज, है ना। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। मानव शरीर के सबसे बड़ी कोशिका, देखिए बहुत बार पूछा गया सवाल है, सबसे बड़ी कोशिका, मानव शरीर की सबसे बड़ी जो कोशिका है ये तंत्रिका कोशिका है। कौन सी कोशिका? तंत्रिका कोशिका। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं, जीव शरीर की संरचनात्मक, रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या है? तो जीव की रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कोशिका है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं, सबसे छोटी छोटा एक कोशिकीय जीव कौन सा है? तो सबसे छोटा एक कोशिकीय जीव माइक्रोप्लाज्मा है। कौन है? Mycoplasma. Option number D right हो जाएगा, ठीक है। हालांकि आपका अमीबा भी एक कोशिकीय जीव है, लेकिन सबसे छोटा का बात कर रहा है तो माइक्रोप्लाज्मा हो जाएगा।
कोशिका का ऊर्जा गृह, पावर हाउस है ना, बिजली घर जिसको बोलते हैं, किसको कहा जाता है? तो ये माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, क्योंकि ऊर्जा का निर्माण यहीं पे होता है। जी हाँ डियर, ऊर्जा का निर्माण यहीं पर होता है, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को ऊर्जा घर, पावर हाउस या बिजली घर कहा जाता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल, आत्महत्या का थैला किसे कहा जाता है? लवक, रिक्तिका, लाइसोसोम, केंद्रिका। आपको कई बार आपको बता चुके हैं डियर कि आत्महत्या के थैली जो कहा जाता है ये लाइसोसोम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? लाइसोसोम को। तो दो महत्वपूर्ण सवाल आपके आ गए कि आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? तो लाइसोसोम को कहा जाता है। और एक और सवाल क्या ऊपर बताए थे कि बिजली घर या ऊर्जा घर है ना किसे कहते हैं? तो वो आपके माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल, कौन सा कोशिकांग पाचक थैली कहलाता है? तो कौन सा कोशिकांग पाचक थैली कहलाता है? तो इसमें अगर देखें तो लाइसोसोम ही पाचक थैली कहता कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। हाँ, चौदह तेरह नंबर पे, पादप कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? तो पादप कोशिका का रसोई घर हरित लवक को कहा जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल, पादप कोशिका के सबसे बाहरी आवरण, पादप कोशिका के सबसे बाहरी आवरण क्या होता है? कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली, केंद्रक झिल्ली, प्लाज्मा। तो मेरे डियर कोशिका देखिए, कोशिका के चारों साइड एक कोशिका झिल्ली होती है। क्या होती है? कोशिका झिल्ली होती है। और ये पादप में भी होता है और जंतु कोशिका में भी होता है, है ना, जीव जंतु जो है उसमें भी होता है और पेड़ पौधे में भी होता है। लेकिन इसके ऊपर एक परत जो होती है इसको हम लोग कोशिका भित्ति कहते हैं, और ये सिर्फ का सिर्फ आपका पादप कोशिका में होता है और ये निर्जीव होता है। ये क्या होता है? निर्जीव होता है, और ये सिर्फ का सिर्फ पादप कोशिका में होता है। तो पादप कोशिका का सबसे बाहरी आवरण क्या हो जाएगा? कोशिका झिल्ली या भित्ति? तो भित्ति हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भित्ति हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। बात समझ में आया डियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। क्या दिया गया यहाँ पर देखिए, पादप कोशिका के चारों तरफ पाई जाने वाली झिल्ली को क्या कहते हैं? अरे वही सवाल पूछ दिया जी। ठीक है, तो प्लाज्मा झिल्ली। देखिए यहाँ पे जो है ना क्वेश्चन को थोड़ा घुमा दिया गया, यहाँ पे झिल्ली पूछा गया, भित्ति नहीं पूछा गया है। ठीक है, तो कोशिका के चारों ओर जो पाई जाती, क्या पाई जाती? कोशिका झिल्ली। इसी को प्लाज्मा झिल्ली के भी नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं, बाहरी आवरण बोलता तब कोशिका भित्ति होता। तारक केंद्रक का कार्य क्या है? देखिए तारक केंद्रक का जो कार्य है ये आपका क्या कार्य है? तो कोशिका का विभाजन करता है। ये ये क्या करता है? कोशिका का विभाजन करता है, कोशिका को अलग अलग करता है। जी हाँ डियर, अलग अलग करता है। और जब कोशिका का विभाजन होता है तो तर्को निर्माण होता है, यानी ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। केंद्रक में पाए जाते हैं, तो केंद्रक में क्या, केंद्रक में पाए जाते हैं, केंद्रक में क्या पाए जाते हैं? तो क्रोमोसोम पाए जाते हैं, है ना, क्रोमोसोम याद रखना। इनमें से कौन सा प्रोटीन निर्माण का केंद्र है? तो अगर इसमें देखें प्रोटीन केंद्र का निर्माण, तो ये राइबोसोम में है ना, राइबोसोम में ही क्या होता है? प्रोटीन का निर्माण होता है।
पादप कोशिका का कौन सा भाग निर्जीव होता है, अभी हम आप लोग को बता चुके थे। देखिए सबसे पहले देखो को, कोशिका, ये मान लो कोशिका एक तरीके से, ठीक है, ऐसे कोशिका <laughs> गोल नहीं होता है, ऐसे मान लो ऐसे कोशिका है, बीच में क्या होता है, केंद्रक होता है, और केंद्रक के केंद्रक के साइड साइड में एक झिल्ली होता है, इसको केंद्रक झिल्ली कहते हैं। और ये कोशिका हो गया, बीच में क्या है, कोशिका द्रव है, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, रिक्तिका, इसी में यही सब है, ठीक है। और इसके बाद इसके बाद अगर इसके बाहरी आवरण को देखें हम तो इसमें कोशिका भित्ति होती है, है ना, पादप का बात कर रहे हैं हम। और यही चीज अगर पादप ने पूछता तो इतना ही होता जंतु वाले में, लेकिन अगर पादप का बात कर देगा तो पादप में इसके चारों ओर एक और परत होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कोशिका भित्ति, और ये निर्जीव होता है, अभी आप लोग हम जस्ट बता चुके हैं, ठीक है। तो कोशिका भित्ति इसका राइट आंसर हो जाएगा। जीन बने होते हैं, है ना, तो डीएनए के खंड से होते हैं, याद रखिएगा, डीएनए के खंड से। तारक काय पाया जाता है, तो तारक काय कहाँ पाया जाता है डियर, तो ये पाया जाता है कोशिका द्रव में पाया जाता है, है ना। आप लोग को बताएं कि ये कोशिका है, बीच में क्या है, केंद्रक है, और इसके चार साइड क्या है, कोशिका द्रव है। और ये किस तरीके से, कोशिका द्रव कैसा होता है, तो ये जेली के जैसा होता है, ठीक है, ये जेली के जैसा, जेली खाए हो ना, एकदम मुलायम टाइप से, ठीक है, पानी जैसा लगेगा लेकिन वो पानी नहीं होगा, ठीक है, वो जेली के तरीके से होता है, ठीक है। तो ये आपका कोशिका द्रव में ही तारक काय पाया जाता है, यही रिक्तिका, यही माइटोकॉन्ड्रिया, यही लाइसोसोम पाया जाता है। आगे देखिए वर्णात्मक प्रगाम्य झिल्ली किसे कहते हैं, तो ये कहा जाता है, किसको कहा जाता है वर्णात्मक प्रगाम्य झिल्ली, तो ये कहा जाता है कोशिका झिल्ली को कहा जाता है, ठीक है। आगे देखिए पीले, नारंगी अथवा लाल रंग के रंजकों में कौन सा पदार्थ पाया जाता है, तो इसमें कैरोटीन पाया जाता है, पीले, नारंगी, लाल रंजकों में। केंद्रक द्रव मुख्यतः कितने प्रकार की रचनाएं पाई जाती है, केंद्रक द्रव में जो है ना कितने प्रकार की रचना पाई जाती है, तो इसमें पाई जाती है आपका दो प्रकार की पाई जाती है, है ना, दो प्रकार की रचना पाई जाती है। कौन कौन सा, तो एक यूकैरियोटिक, एक प्रोकैरियोटिक, है ना। एक कोशिकीय जीव नहीं है, इसमें आपका एक कोशिकीय जीव नहीं का बात कर रहा है, तो कौन सा इसमें एक कोशिकीय जीव नहीं होगा, तो अगर देखें यहाँ पे हम, तो अमीबा तो एक कोशिकीय है भाई, यूग्लिना भी है, जीवाणु भी, कवक, जी हाँ, कवक जो है आपका एक कोशिकीय जीव नहीं है, ये बहुकोशिकीय में आ जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल, झिल्लियों से घिरा हुआ कोशिका द्रव में पाया जाने वाला अंगक जिसमें पाचक रसायनों का एंजाइम पाए जाते हैं कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है, तो ये लाइसोसोम कहलाता है डियर, याद रखना। आगे देखते हैं कोशिका के अंदर प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है, तो प्रोटीन का संश्लेषण अभी आप लोग को हम बता चुके थे कहाँ पे होता है डियर, तो ये आपका राइबोसोम में होता है। कहाँ पे होता है, राइबोसोम में। आगे देखते हैं माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या है, ठीक है, तो ऊर्जा उत्पादन, ऊर्जा शोषण या दोनों इनमें से कोई नहीं, तो ऊर्जा उत्पादन होता है, आप लोगों को बता चुके थे। यहीं पे बिजली घर इसको बोला जाता है, इसी को ऊर्जा घर बोला जाता है, यही इसलिए क्योंकि यहाँ पे ऊर्जा का उत्पादन होता है, एनर्जी का निर्माण होता है।
है ना। नेक्स्ट सवाल देखते हैं और इस सवाल का आप लोग आंसर कमेंट करके बताना डियर, ठीक है। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का अधिकतम आवर्धन क्या है? चलिए मैं देखना चाहता हूं आप लोग इसका जल्दी से कमेंट करके इसका फटाफट बता दो कि उनतीस का आंसर क्या होने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल पे हम लोग, कोशिका किस के किस अंगक में एटीपी बनता है? तो किस अंगक में एटीपी बनता है? तो इसमें माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी बनता है, ठीक है, यहीं पे एनर्जी का निर्माण होता है, ठीक है। तो ये थे मेरे डियर आप लोग का सभी महत्वपूर्ण सवाल। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर देंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे, ठीक है, और कमेंट करना ना भूलेंगे, कमेंट ज़रूर करेंगे, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगा तो कम से कम पाँच पाँच दोस्तों को आप लोग अपना दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। देखिए जितना अपडेट आप रहोगे हमारे साथ उतना अपडेट हम आपके साथ रहेंगे। जिस तरीके से क्लास टेंथ का बार बार वीडियो आती है उसी प्रकार क्लास नाइन्थ का भी वीडियो आएगा डियर, ठीक है। इसीलिए आप लोग आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इस वीडियो को शेयर कर देंगे। क्लास नाइन वाले बच्चों तक सभी जितने भी दोस्त होंगे आपके सभी को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। जिस तरीके से आपके भैया बहन को हम पढ़ाए हैं, जो आपके सीनियर जो आपके जा चुके हैं, ठीक है, टेंथ में, जो नाइन्थ वाले टेंथ में गए उनसे पूछना, ठीक है, पूछना, ठीक है, कैसा कैसा रहता था, कैसा इससे क्या हेल्प मिला इस चैनल से, ठीक है, उन्हें ज़रूर बताना। काफ़ी बच्चे इस चैनल से हेल्प लिए हैं क्लास नाइन्थ में, जो कि अभी क्लास टेंथ में एप्लीकेशन पे पढ़ रहे हैं, एप्लीकेशन पे, क्योंकि वो पूरे पूरे तरीके से संतुष्ट हैं, ठीक है। तो अगर आपको भी सेटिस्फैक्शन होता है, ठीक है, तो आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। जितना ज़्यादा स्टूडेंट बढ़ेगा उतना ज़्यादा ज़्यादा मैं आप लोग के लिए वीडियो प्रोवाइड प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.